यदि अगर आप पंजाब नेशनल बैंक में आपका अगर अकाउंट है, अगर आपका अकाउंट है लेकिन उसमें आपका kyc, जैसे कि बैंक में आपको kyc एक होता है जो आधार कार्ड से kyc किया जाता है, जो आप kyc करवा अगर करवाए हुए अगर रहते हैं तो आप kyc के माध्यम से आप कहीं भी आप आधार कार्ड से पैसा निकाल सकते हैं या जमा कर सकते हैं। तो पैसा आधार कार्ड से निकालने के लिए आपको पहले फिंगर लगाना पड़ता है और फिंगर लगाने के लिए आपको आधार kyc अपडेट होना चाहिए। आपके अगर अकाउंट में अगर आधार kyc अपडेट होगा तभी आपको पैसा कहीं भी आप आधार कार्ड से कहीं भी आप निकाल सकते हैं आधार कार्ड से केवल। तो उसके लिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। यहाँ पर ऑनलाइन ही यहाँ पर kyc कर सकते हैं, आप घर बैठे यहाँ पर kyc कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर अगर आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और हाँ, एक बात और ध्यान दें कि यहाँ पर जो भी आप वीडियो देख रहे होंगे तो आप वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो आपको पहले मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। तो सबसे पहले आपको आना है इस वाले वेबसाइट पर, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। यहाँ पर लिखा हुआ है P N B India dot in, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यही वाला वेबसाइट पर आना है आपको, अदर वेबसाइट पर नहीं जाना है। जैसे कि आपको वेबसाइट यहाँ पर इस तरह से आपको PNB का पूरा यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर जो टोल फ्री नंबर जो चल रहा है यहाँ पर ये आपको दिखाई देना चाहिए। और जो जिस तरह से यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के लिए यहाँ पर ओपन हुआ है, इस तरह से आपको सभी यहाँ पर डिटेल दिखाई देना चाहिए। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आइएगा तभी आपका आपका हो पाएगा। यहाँ पर मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, इस वाले वेबसाइट पर आप डायरेक्ट चले आएंगे। तो आने के बाद आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग का एक ऑप्शन है, इस वाले पेज में आना होगा। आप अगर मोबाइल से करेंगे तो मोबाइल में थोड़ा सा आपको समस्या आएगा, तो वहाँ पर आप डेस्कटॉप मोड कर लीजिएगा और डेस्कटॉप मोड करके आप यहाँ पर सारा डिटेल ले सकते हैं। इस वाले पेज में आने के बाद आपको क्या करना है कि सबसे पहले इस वाले पेज में आने के बाद इसमें एक ऑप्शन है यहाँ पर अपडेट आधार का, यहाँ पर दिया गया है, जो यहाँ पर अपडेट आधार लिखा गया है। इस पर आपको एक बार क्या करना है कि क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको लिखा हुआ है O T P base Aadhaar seeding and authorization of account. इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है click here for O T P base Aadhaar seeding, यानी कि जो आधार कार्ड का जो ओ टी पी आएगा इस पर वेरीफाई करना है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करोगे पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको यहाँ पर पहले अकाउंट नंबर पूछा जा रहा है। इस वाले बॉक्स में यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर फिलअप करना है। इसके बाद कंटिन्यू कर लेना है।
कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर बताया गया है कि जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है ये अकाउंट नंबर पहले का जो दिया हुआ है वो। इसके बाद इंटर ओटीपी यानी कि ओटीपी आपको डालना है। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा इस बारे में फिलअप करना है, ये यहाँ पर कैप्चा आपको रिफ्रेश कर लेना है, कैप्चा दिख जाएगा और यहाँ पर वैलिडेट वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए यहाँ पर कैप्चा को रिफ्रेश कर लेता हूँ। आप देख पा रहे हैं कि मेरे यहाँ पर कैप्चा शो कर गया है। कैप्चा को आपको डाल लेना है, ये वाला, इस वाले कैप्चा को आपको इस वाले बॉक्स में फिलअप करना है। एक बात और यहाँ पर ध्यान देंगे कि यहाँ पर जो ओटीपी आएगा, आपके जो अकाउंट के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी वाला पर यहाँ पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पर जो मोबाइल नंबर लिंक था उस वाले मोबाइल नंबर पर मेरा ओटीपी आ चुका है और ओटीपी डाल लेंगे। इसके बाद इस तरह से कैप्चा, इसके बाद वैलिडेट। आप जैसे ही वैलिडेट वाले सेक्शन पर क्लिक करोगे तो आपको पेज कुछ ऐसा देखने को यहाँ पर ही मिलेगा। यहाँ पर आपका नाम दिखाया जाएगा, डेट ऑफ बर्थ दिखाया जाएगा, इसके बाद आपका जेंडर शो कर जाएगा। इसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन होगा प्रोसीड फॉर आधार वेरिफिकेशन, इसके बाद आपको एक बार क्लिक कर लेना है। आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आ जाता है यहाँ पर आधार नंबर डालने का ऑप्शन। यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर give a contest consent to use Aadhaar for validation, यहाँ पर आपका यहाँ पर क्या करना है, यस कर लेना है। यस करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू का सेक्शन है, कंटिन्यू कर लेना है। तो मैं यहाँ पर यस कर चुका हूँ। इसके बाद कंटिन्यू वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे। आपको कुछ ऐसा पेज आएगा जो आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। यहाँ पर आपको ओटीपी डाल लेना है। जैसा कि मेरा यहाँ पर ओटीपी आ गया है और ओटीपी को यहाँ पर मैं फिलअप कर ले रहा हूँ। यहाँ पर इस तरह से ओटीपी डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर वैलिडेट पर क्लिक करेंगे, आपका ओटीपी यहाँ से सक्सेस हो जाएगा। तो जैसा कि मेरा यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि submit my Aadhaar number validation my contest your using my Aadhaar detail authorization U I D I, यहाँ पर सभी डिटेल दिया गया। इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि use my mobile number mention below the sending S M S alert, use my Aadhaar for the receiving D B T benefit. यहाँ पर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र वाला यहाँ पर बेनिफिट यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर आपको पूरा जानकारी दिया गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर पहले आपका नाम, डेट, यहाँ पर सभी डिटेल दिया गया है, जैसे कि मैं आपको दिखाता रहा हूँ। यहाँ पर आपका नाम दिया हुआ है, इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद यहाँ पर आपका दिया गया है एड्रेस, आपका सभी एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। और इसके बाद यहाँ पर आपको पूरा डिटेल दिया गया है एड्रेस के साथ में, और यहाँ पर अकाउंट नंबर भी दिया गया है। यानी कि कहने का मतलब है कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एक लिखा हुआ है आधार डिटेल कैप्चर सक्सेसफुल, यानी कि आधार का जो kyc है आपका kyc कंप्लीट हो चुका है।
तो यहाँ पर आपका आधार कार्ड जो है kyc हो चुका है बैंक के साथ। आपके 24 आवर के अंदर आपका एक्टिवेशन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। आप चाहें तो आप अपना बैंक का जो आधार कार्ड है, यानी कि जो अपना आधार कार्ड है वो आप कहीं भी आप फिंगर से जो पैसा निकालते हैं वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि मेरा आपका मतलब आपका आधार कार्ड kyc हुआ अथवा नहीं। अगर आपको इसमें कोई अगर समस्या आता है तो आप कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर वीडियो बनाकर आपको बता दिया हूँ पूरा कंप्लीट लाइव के साथ। आपको इस तरह से आपको kyc कर लेना, कहीं भी स्टेप को मिस नहीं करना है। एक बात और ध्यान दें कि जो भी आप kyc करेंगे आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप इस वाले में आप kyc कर सकते हैं, जिसमें ओटीपी वेरिफिकेशन होता है। अगर किसी भी बैंक अदर भी और भी किसी अदर बैंक का अगर kyc करना चाहते हैं, अगर आपको वीडियो online चाहिए, यानी कि online kyc करने के लिए आपको वीडियो चाहिए किसी भी बैंक का, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर एक बार बता दीजिएगा, उसके लिए मैं आपको एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। एक बात और ध्यान देंगे कि इस वाला जो वीडियो आपको कैसा लगा आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।